बुलंद शेहर में युवक की गला दबाकर हत्या करती गई है और खाली फ्लोट में शव पड़ा मिला है सूचना पर पहुंची पुलिस ने एक जांश पर्टाल की बाद शव को पुस्ट मार्टम के लिए भेज दिया कुर्जा खुपवाली अक्षेत्र के गाउं किला निवासी विवेक गिरी कल शाम संदिग दिप्रस्थीती में घर से लापता हो गया था और परिजनों की तलाश करने के बाद मृतक का शव खाली फ्लोट पर मिला जिससे के परिजनों में और अक्षेत्र वाशियों में काफी रोज है सियो सुरेश कुमार ने बताया कि मामले में जांच पर्टाल की जा रही है जवदी घटना का खुलासा कर दिया जाेगा बता दे ले कि मृतक विवेक बेजेपी नेता का पोता बताया जाएंगा मोके पर खुर्जा विधायक विजेंदर सिंग ने पहुंच कर एंगी। सियो को जल सी जल मामे का खुलासा करने की बाद कई है । लिलात भाद चरो में तह जो जलात जोलें, का ही पाता नाँ जाँ पाया है तो पता कैस चलाग तो अब काई कोई कपड़ा सुखारी चत्त बहुने बतायों को यादी में परो है जब बख्के काई सब्सक्राइब कट्टो है नवा कट्टे में उचला रहे हैं तो इस बहुत कुट्टा लगुवा रात को होने आप क्यो हुए देवारे आपापने मात है ना आप नमस्कार एक इसमें मुर्डर हुआ है इसमें किले में है और गरी एंव बुसाइग गरी और हमारे जो है पाइटी के बड़े वरिष्ट काद्र करता भी है और उनका लड़का है कि सब हैं का लड़का जो मंदिर पर रहता है पूजागर काये बालाजी मंदिर पर अपने घर पर आकर उन्होंने स्कूटी खड़ी करी स्कूटी खड़ी करते ही और किसी ने बुला लिए पीछे बूप बुला कर 21 साल का लड़का है और उसको मार दिया मार कर वहीं गेड़ दिया कि आप पिर्यास करा के कप्तान साव इस मेंडर को जल्दी से खोड़ लो कि यह किले में रोस जाद है इन लोगों में और हमारी सरकार तो ऐसी है का आपको पताईए के और आप तो एक्टिव कप्तान है आज इन पर सब्सक्राइब को आज इस पर टीम गठीट करके और इसको तुरंत खोल दो मदर को जल्दी सब्सक्राइब किस तरह से मडर हुआ है यह का मतलब बाला जी मंदिर पर गया था पुजा कन्य नहीं से एक लड़का और था उड़का और तो वह यह का आई दोनो तो इस पर को फोन आया पोने साथ वजे के करीब और यह को तरवजे पर खड़ी करका यह तुरंत बापिस चलागा फिर इस लगवाज यह तो फिर अवने खाई महाजा जागे देगा तो उसकी बोड़ी पड़ी थी किस तरह से अत्या की गई है अब एक तो वह के मतलब वह को रस्टी गले में थी ना उसके रस्टी से यह तार से बांत कमारा है अच्छा पोस्माटम के लिए हाप जरी देदी हाँ सब्सक्राइब देदी को पुलिस सूचना मिलते ही दत्काल मौके पर पहुंची और आवश्यक कारवाई पुलिस ने की है किस तरह से हत्या हुई है सब्सक्राइब देखिए अभी पोस्माटम के लिए शब को भेज दिया गया है उसके आधार पर ही निश्करश निकालना उचित होगा लेकिन गले पर कुछ चोटके निसान है संबलता है उसी कारण मृत्ती हुई है और लेकिन सारी चीजें पोस्माटम के बाद इस परश्ट हो पाएंगे झाल